स्वागत है आप सभी का Bank Expert के एक फ्रेश वीडियो में। आज आपको बताने वाला हूं कि अगर आपके पास में HDFC Bank का कोई सा भी credit कार्ड है और उसके अंदर में कुछ रिवॉर्ड पॉइंट है जिनको आप अपने कैश के अंदर में redeem करना चाहते हो, तो आज आपको पूरा प्रोसेस लाइव दिखाता हूं, कौन-कौन से स्टेप्स को आप फॉलो करके अपने रिवार्ड पॉइंट को रियल कैश के अंदर में कन्वर्ट कर सकते हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले बता दूं, मेरा नाम है शुभम, आप देख रहे हो Bank Expert चैनल को। अगर ये वीडियो देख के थोड़ी बहुत भी हेल्प हो तभी आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस करिएगा और इस वीडियो को लाइक जरूर करिएगा। तो सबसे पहले आपको अपने इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन कर लेना है। वैसे मेरे पास में HDFC का Millennia Credit Card है, आपके पास में कोई सा भी credit कार्ड हो सकता है HDFC Bank का, प्रोसेस बिल्कुल सेम होने वाला है। तो अभी आपको क्या करना है, कार्ड्स पे क्लिक करना है और आपको लेफ्ट साइड में इंक्वायरी बोल के एक ऑप्शन मिल जाएगा, उस पर क्लिक करना है और यहाँ पर सबसे सेकंड लास्ट में redeem रिवार्ड पॉइंट का एक ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर क्लिक कर देना है। यहाँ पर कार्ड नंबर दिख जाता है, आपको इसको सिलेक्ट करके कंटिन्यू पर क्लिक करना है और फिर से यहाँ पर एक बार कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। तो एक नई विंडो ओपन हो जाती है जहाँ पर आप अपने रिवार्ड पॉइंट को redeem कर सकते हो। सबसे ऊपर में आप देख सकते हो मेरा कार्ड नंबर दिख रहा है, उसके अलावा मेरा जो अवेलेबल रिवार्ड पॉइंट है 2896 वो यहाँ पर दिख रहा है, लगभग से 2900 रिवार्ड पॉइंट है। फिर यहाँ पर redeem रिवार्ड पॉइंट्स के अंदर में तीन ऑप्शन मिल जाएगा। पहला, या तो आप कोई प्रोडक्ट कैटलॉग ले सकते हो, कोई भी प्रोडक्ट आप बेसिकली परचेस कर सकते हो अपने रिवार्ड पॉइंट का यूज़ करके। दूसरा ऑप्शन मिल जाता है कि आप कोई इंस्टेंट वाउचर ले सकते हो, तो मल्टीपल कंपनीज के यहाँ पर वाउचर हैं जिन्हें आप ले सकते हो रिवार्ड पॉइंट का यूज़ करके। तीसरा जो ऑप्शन है बेसिकली आप कैश रिडेम्पशन के लिए यूज़ कर सकते हो। इसके अलावा एयर माइल्स के लिए भी आप अपने इन रिवार्ड पॉइंट को यूज़ कर सकते हो। तो मल्टीपल ऑप्शन हैं। तो जैसे कि मेरे को कैश रिडेम्पशन करना है तो मैं सिंपली इस पर क्लिक कर दूंगा। अभी आप यहाँ पर देख सकते हो कि मेरे जो अवेलेबल रिवार्ड पॉइंट हैं उनकी वैल्यू भी बिल्कुल सेम मिल रही है। बेसिकली एक रिवार्ड पॉइंट इक्वल टू एक रुपये है। अब मेरे पास में जैसे कि HDFC का Millennia Credit Card है तो उसके रिवार्ड पॉइंट की वैल्यू थोड़ी ज़्यादा है अगर मैं कैश के अंदर में उसको यूज़ करता हूँ। तो अभी मेरे जितने रिवार्ड पॉइंट है मैं सबको एक साथ यूज़ करना चाहता हूँ, तो मैं सारे यहाँ पर रिवार्ड पॉइंट्स अपने लिख देता हूँ। इसके बाद प्रोसीड पे क्लिक करता हूँ, फिर से प्रोसीड करता हूँ तो एक नया पेज ओपन हो जाता है। यहाँ पर काफ़ी सारी डिटेल्स हैं, तो मेरे को यहाँ पर सिंपली टिक करना होगा। अब आपको बता दूं कि ये जो रिवार्ड पॉइंट्स हैं ये आपके credit कार्ड के स्टेटमेंट में ऐड हो जाएंगे। बेसिकली जो भी नेक्स्ट मंथ का बिल जनरेट होगा उसमें से ये इतना अमाउंट जो है वो माइनस होके आएगा, ठीक है। अब इसको सेटल होने में लगभग दो दिन का टाइम लगता है, टू वर्किंग डेज लगते हैं। ये जो पॉइंट्स की वैल्यू है आपके credit कार्ड में ऐड हो जाएगी। तो यहाँ पर करके मैं redeem नाउ पे क्लिक करता हूँ और फिर से मैं कंफर्म करता हूँ। तो क्या होगा कि यहाँ पर आप देख सकते हो मेरा ऑर्डर नंबर जनरेट हो चुका है 2896, यहाँ पर जो वैल्यू है ये दिख गई। अब इसके अलावा ये जो वैल्यू 2896 रुपीज़ बेसिकली मेरे credit कार्ड में ऐड हो जाएंगे, मेरा जो करंट बिल होगा उसमें से ये माइनस हो जाएगा। अब आप इसको ट्रैक कभी कर सकते हो my order पे क्लिक करके। तो यहाँ पर बेसिकली आपको सारी डिटेल देखने को मिल जाएगी। तो जब भी ये पॉइंट्स आपके credit कार्ड में सेटल होंगे तो यहाँ पर डिलीवरी डेट जो भी बिल्कुल खाली है यहाँ पर वो डेट ऐड हो जाएगी। सो अभी आपने देख लिया कि कितना आसान है HDFC credit card के रिवार्ड पॉइंट को रियल कैश में कन्वर्ट करना। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दीजिए। मिलता हूं मैं आपसे अपनी अगले वीडियो में।